प्रधानमदी जैन मोदी ने 36 गड़ को कई बड़ी सवगाते दी उन्होंने वीडियो कॉन्टरेंसिंग के जरीए विक्सित भारत विक्सित 36 गड़ संकल्प यात्रा की शुरुआत की साथी लगभग 35,000 करोड के 10 परियोजनाओं का लोकारपन और शिलान न्यास भी किया आप शिर्वाद देने के लिए मैं 36 गड़ की लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूं और भारी संख्या में इस देज के भोईस करणधार मेरे प्यारे इसकुली भाई और बहनों मैं सबसे पहले आप सबलों से आगरह करूँगा कि करतल ध्वनी से हमारे असोसी परधान मंत्री जी का स्वागत करें माने परधान मंत्री जी मैं 36 गड़ के 3 करोड नागरिकों के तरफ से आपका हिर्दै से स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं आज विक्सित भारत विक्सित 36 गड़ एक कारकम के तहत आप 36 गड़ को 34,427 करोड रूपिय का 10 विकास परिवजुनाओं को हम लोग को सवगात दे रहे हैं इसलिए मैं पुनह पूरे 36 गड़ की जनता के तरफ से आपका अभार ब्यत करता हूं हम 36 गड़ वासियों के उपर आपका हमेशा सने रहता है आपका हमेशा अनुगरह हम 36 गड़ वासियों के उपर में रहता है 36 गड़ की जनता ने आपकी गारंटी पर विश्वास किया और पिछले विधान सभा के चुनाओं में एतिहासिक विजय भारती जनता पाटी को दिलाई आदने पर्धानमंत्री जी आपके गारंटी के कामों को हम सब लोग पूरा करने के लिए अग्रसर हुए हैं सरकार बनते ही आपके मारदरसंद में 18 लाग परिवारों को पर्धानमंत्री आवास की सुकृति का निरने ले लिये हैं दो साल का जो धान का बकाया बोनस था 12 लाग से ज्यादा किसानों का ऐसे 316 करोर रुप्या उनके खातों में भेजने का काम किये हैं 21 कुइंटल परतियकर धान खरिदे हैं और इस साल बंफर धान की खरिदी हुई है एक लाग जिसमें 335 सडकों का निर्माड होगा और पर्धान मंत्री जन्मन योजना में ऐसे बिपिती लोगों के 366 बसा हटों तक रोड पहुँचेगा माने पर्थान मंत्री थी मैं आपका भारत सरकार का लक्ष सोलर पावर से देश के लोगों को बिजली देने के साथ ही उनका बिजली बील जीरो करने का भी है मोदी हर घर को सूरिय घर बनाना चाहता है मोदी हर परिवार को घर में बिजली बना कर वही बिजली बेच कर कमाई का एक और साधन देना चाहता है इसी उद्देश के साथ हमने पी-एम सूरिय घर मुप्त बिजली योजना शुरू किया है अभी ये योजना एक करोड परिवारों के लिए है इसके तहट घर की छट पर सौर उर्जा पैनल लगाने के लिए सरकार मदद देगी सीधे बैंक खाते में पैसा भेजेगी इससे तीन सो यूनिट तक बिजली मुप्त मिलेगी और जाजा बिजली पैदा होगी वो सरकार खरिज लेगी इससे परिवारों को हर वर्ष हजारों रुप्ये की कमाई होगी सरकार का जोर हमारे अन्न दाता को उर्जा दाता बनाने पर भी है सोलर फंप के लिए खेत के किनारे बंजर जमीन पर छोटे छोटे सोलर प्रांट लगाने के लिए भी सरकार मदद दे रही है भाई और भेनों 36 गड़ में डबल इंजिन सरकार जिस प्रकार अपनी गारंटियों को पूरा कर रही है वो बहुत प्रसंशनिया है 36 गड़ के लाखों किसानों को दो वर्ष का बकाया बोनस दिया जा चुका है चुनाओ के समय मैंने तेंदू पक्ता संग्रहाकों के पैसे बढ़ाने की भी गारंटी दी थी डबल इंजिन सरकार ने ये गारंटी भी पूरी कर दी है पहले की कॉंग्रेस सरकार गरीबों के घर बनाने से भी रोक रही थी रोडे अटका रही थी अब भाजपा सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम कर दिया है हर गर जल की योजना हर गर जल इस योजना को भी सरकार अब तेजी से आगे बना रही है